हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel goal to success में। फ्रेंड्स, अगर आप 2020 वाला नेट या जेआरएफ एग्जाम देने वाले हैं तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहां से स्टडी कर सकते हैं। फर्स्ट पेपर के अलावा सेकंड पेपर सोशियोलॉजी के लिए आपको यहाँ से काफ़ी मदद मिलेगी। नेट एग्ज़ाम के अलावा अगर आप सेट, पीजीटी या फिर हायर एजुकेशन से जुड़ा हुआ कोई और भी एग्ज़ाम देने वाले हैं तो उसके लिए भी आप सोशियोलॉजी के लिए यहाँ से पढ़ सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। चैनल का नाम है गोल टू सक्सेस। एंड अब बात करें वीडियोस की तो इन सभी से जुड़े हुए वीडियोस आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। सभी का अलग अलग फोल्डर बना हुआ है तो आपको किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी नहीं होगी। आज हम लोग बात करने वाले हैं जनजातियों के लिए जो जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है उसके बारे में। ये न्यूज़ में है तो चलिए देख लेते हैं क्या है ये अभियान। इसे हाल ही में भारतीय जनजाति यानी ये जो जनजातियों के लिए एक जागरूकता अभियान चलाया गया है उसे भारतीय जनजाति सहकारी विपणन विकास परिसंघ ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए आभासी प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया है। कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए आभासी प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन किया है। किसने? भारतीय जनजाति सहकारी विपणन विकास परिसंघ ने। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा। आगे देखने वाले हैं हम लोग इंपॉर्टेंट फैक्ट, तो चलिए देख लेते हैं। इस आभासी प्रशिक्षण कार्यक्रम के आयोजन में संयुक्त राष्ट्र बाल कोष और विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भागीदारी की है। ठीक है, तो यहाँ पर ये फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये जो आभासीय प्रशिक्षण कार्यक्रम है <coughs> सॉरी, इसके आयोजन में संयुक्त राष्ट्र बाल कोष और विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भागीदारी की है। ट्राइफ्ट के सदस्यों और स्वयं सहायता समूहों से जुड़े लोगों को वेबिनार प्लेटफॉर्म के माध्यम से कोविड नाइन्टीन से बचाव हेतु आभासी प्रशिक्षण दिया गया है। अभी हम लोग आगे देखने देख लेंगे, ठीक है, वेबिनार होता क्या है। ठीक है, तो ये जो कोविड नाइन्टीन से बचने के लिए जो आभासी प्रशिक्षण दिया गया है उनके बारे में बात कर ले तो क्या है। समुदाय को सामाजिक दूरी के बारे में जागरूक करना, गैर काष्ठ वन उत्पाद को एकत्र करते समय क्या करें तथा क्या ना करें, व्यक्तिगत स्वच्छता बनाए रखे रखने, कैशलेस प्रणाली को अपनाने इत्यादि के बारे में जागरूक करना है। अब देख लेते हैं वेबिनार है क्या। वेबिनार एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से इंटरनेट पर संगोष्ठियाँ, सेमिनार, प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किए जा सकते हैं या उनमें भाग लिया जा सकता है। ट्राइफ ने <coughs> सॉरी ट्राइफ ने आर्ट ऑफ लिविंग फाउंडेशन के स्टैंड विथ ह्यूमैनिटी पहल के घटक स्टैंड विथ ट्राइबल फैमिली के साथ जुड़ने के लिए फाउंडेशन से संपर्क किया है। स्टैंड विथ ट्राइबल फैमिली जनजाति समुदायों के लिए भोजन और राशन प्रदान करेगा। अब बात कर लेते हैं इनके उद्देश्य के बारे में। जो प्रशिक्षण के उद्देश्य हैं वे क्या हैं। सत्ताईस राज्यों में जनजाति क्षेत्रों को शामिल करते हुए अट्ठारह हज़ार से अधिक प्रतिभागियों तक पहुंच स्थापित करना है। जनजातियों और उनकी अर्थव्यवस्था को सुरक्षा प्रदान करने तथा उनकी आजीविका सुनिश्चित करने हेतु कुछ सक्रिय उपायों को भी शुरू करना है।
एक डिजिटल प्रशिक्षण कार्यक्रम के माध्यम से वन धन सामाजिक दूरी जागरूकता के तहत पंद्रह हज़ार यानी जो स्वयं सहायता समूह थे उनको आजीविका केंद्रों के रूप में बढ़ावा देना है। वर्तमान में 27 राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश में कुल 1205 वन धन विकास केंद्र का संचालन किया जा रहा है, जिनमें अट्ठारह हज़ार पचहत्तर वन धन स्वयं सहायता समूह शामिल हैं। और इस योजना से तीन पॉइंट छः लाख से अधिक जनजाति क्षेत्रों के जो लोग हैं वो जुड़े हुए हैं। अब बात कर लेते हैं गैर कास्ट वन उत्पाद, ये है क्या? जनजातियां मार्च जून महीने के दौरान, ठीक है, मार्च से जून महीने के दौरान एनटीएफपी को एकत्र करते हैं। एनटीएफपी प्राकृतिक रूप से उत्पन्न होने वाले ऐसे उत्पाद हैं जो एक विशेष मौसम पर निर्भर होते हैं। जनजातियां मार्च से जून महीने के दौरान कुल वार्षिक आय का 60 से 80 परसेंट कमाते हैं। गर्मी के मौसम में एकत्रित प्रमुख गैर कास्ट वन उत्पादों में जंगली शहद, इमली, आम, तेंदुपत्ता, साल के पत्ते, महुआ के बीज, नीम के बीज, करंज के बीज, महुआ के फूल तथा तेज पत्ता इत्यादि इसमें शामिल हैं। अब बात कर लेते हैं ट्राइफ्ट यानी भारतीय जनजाति सहकारी विपणन विकास परिसंघ के बारे में। तो चलिए देख लेते हैं इसके बारे में थोड़ा। भारतीय जनजाति सहकारी विपणन विकास परिसंघ की स्थापना उन्नीस सौ सत्तासी में हुई थी। यह राष्ट्रीय स्तर का एक शीर्ष संगठन है जो जनजाति कार्य मंत्रालय के प्रशासकीय नियंत्रण के अधीन कार्य करता है। ट्राइफ ट्राइफेड का जो मुख्यालय है वह दिल्ली में है और इसके तेरह क्षेत्रीय कार्यालय हैं जो देश के विभिन्न स्थानों पर स्थित है। ठीक है, तो इतना इम्पोर्टेंट था, आपको अच्छे से देखना है, पढ़ना है, नोट्स बनाना है। ये आपके इंपॉर्टेंट है। First paper and second paper जो सोशियोलॉजी है उसके लिए इंपॉर्टेंट है, जो करंट से रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं। तो प्लीज़ इसे अच्छे से देखिएगा। अगर ये आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.